आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आप सभी के आपके अपने इस YouTube channel any time Padhai Mantra YouTube channel पे। तो आज की क्लास में हम आप सभी को जो पढ़ाएंगे वो क्लास ट्वेल्थ का हिंदी सॉन्ग का लेसन नंबर टू, और इससे पहले मैं लेसन वन के समरी और ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चंस को अपलोड कर दिया है और इस चैप्टर का भी सारांश का अपलोड कर दिया। अगर वो आपने नहीं देखा है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके पहले नंबर प्रश्न की ओर। तो पहले नंबर प्रश्न जैसा कि आप सब यहाँ पे देख रहे होंगे, जो कि इंपॉर्टेंट है, बहुत ही वी है, जो भी आपको इस चैनल पे करवाई जाएगी सभी आपके ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। तो देखिए पहले नंबर प्रश्न को, पहले नंबर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी कौन सी है। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की जो कहानी है वो इनमें से चार ऑप्शन दिया गया और राइट आंसर आपको बताना है। तो उसने कहा था, उसने कहा था ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है, तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। फिर देखिएगा अगले नंबर प्रश्न को, यानी कि दूसरे नंबर प्रश्न को देखिए, दूसरे नंबर है बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, ऐसा कौन कहता है। तो बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, ऐसा जो कहते हैं वो कौन कहते हैं? तो लहना सिंह। तो लहना सिंह जो है ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। लहना सिंह कहते हैं कि बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, लहना सिंह जी कहते हैं। फिर देखिएगा अगले नंबर प्रश्न को, यानी कि तीसरे नंबर प्रश्न को देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार इंटरमीडिएट एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म कब हुआ था? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? तो 11 जनवरी, यहाँ पे आप सब याद कर लीजिएगा, 11 जनवरी 1805 ईस्वी में चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यानी कि 11 जनवरी 1805 ईस्वी करेक्ट आंसर। चलिए अगले नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, यानी कि चौथे नंबर प्रश्न को देखिए। चौथे नंबर है तुम राजा हो मेरे मुल्क को बचाने आए हो, ये बात कौन कहती है? तुम राजा हो मेरे मुल्क को बचाने आए हो, ये बात कौन कहती है? तो लेखिका, यानी कि लेखिका जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा चार का। चलिए आइए जानते हैं पांचवें नंबर प्रश्न को। पांचवें नंबर प्रश्न को देखिएगा, गुलेरी जी ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो गुलेरी जी जो है वो किस पत्रिका का संपादन किए थे? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यानी कि समन्वय। समन्वय इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि गुलेरी जो थे चंद्रधर शर्मा गुलेरी, यही समन्वय पत्रिका का संपादन किया था।
Math, physics, chemistry, biology doubt का करिए सफाया Doubtnut App के साथ। कोई भी क्वेश्चन का photo खींचो, स्कैन करो और मात्र तीन सेकंड में सॉल्यूशन पाओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए Doubtnut App को। क्लास सिक्स से twelfth, NEET, I I T, JEE, mains and advance सारा डाउट का सॉल्यूशन मात्र आपको तीन सेकंड में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर भी है, वहां से भी आप कोई भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन मात्र तीन सेकंड में पा सकते हैं।
छठी नंबर प्रश्न को देखिए, छठी नंबर है तेरी कुरमाई हो गई किस कहानी से संबंधित है? इसका आंसर आप सभी को वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है कि तेरी कुरमाई हो गई किस कहानी से संबंधित है। तो सिक्स का आंसर आप सभी को बताना है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट अगर सारांश का वीडियो देखे होंगे तो उसका आंसर इसका मालूम होगा। चलिए फिर देखिए अगले नंबर प्रश्न को, सातवीं नंबर है, निम्नांकित में कौन उसने कहा था शीर्षक कहानी का नायक है? तो निम्नांकित में कौन उसने कहा था शीर्षक कहानी का नायक यानी कि लेखक कौन है? तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लहना सिंह जो है उसने कहानी का नायक है। तो B is the correct answer होगा। आठवीं नंबर प्रश्न को देखिए, आठवीं नंबर है, उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? उसने कहा था कौन सी यानी कि किस प्रकार की कहानी है, ऐतिहासिक है या चरित्र प्रधान है या सामाजिक है या इनमें से कोई नहीं है। तो ये जो उसने कहा था कहानी एक चरित्र प्रधान है। क्या है? चरित्र प्रधान, इसका करेक्ट आंसर होगा, B is the correct answer. फिर देखिए नौवीं नंबर प्रश्न को, नौवीं नंबर है, उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है? तो उसने कहा था कहानी के कहानीकार जो है वो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी है। तो D is the correct answer होगा। फिर देखिए अगले नंबर यानी कि दसवीं नंबर है, उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? तो उसने कहा था, अभी आपको हम बताए थे यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं आठवीं नंबर प्रश्न में, यहाँ आपको बताते हैं आठवीं नंबर प्रश्न में थोड़ा गौर से देखिएगा कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, और फिर एक और भी सवाल दिए कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है। आपको ऑप्शन पे ध्यान देना है। अगर अगर आपके ऑप्शन में चरित्र प्रधान दिया है तो चरित्र प्रधान भी इसका राइट आंसर होगा। और आपको बता दें कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है, तो ये एक भाव प्रधान भी हो जाएगा, यानी कि भाव प्रधान भी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। पर ये ऑप्शन में भाव प्रधान नहीं है, इसलिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो चरित्र प्रधान। और उसने कहा था किस प्रकार की कहानी, एक भाव प्रधान भी एक कहानी है। ये आपको इसलिए दिया क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसको मिस्टेक हो जाता है, तो आप सब याद कर लिए होंगे उम्मीद करता हूँ। तो अभी तक जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा। और ये तो आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा हमारे चैनल का, तो आपको बताना है। फिर देखिए दसवीं के बाद ग्यारहवीं नंबर प्रश्न को देखिएगा, ग्यारहवीं नंबर है, लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? लहना सिंह जो है वो किस कहानी का पात्र है? तो ये एक सुखमय जीवन, सुखमय जीवन का है, तो C is the correct answer होगा। फिर देखिएगा नेक्स्ट यानी कि बारहवीं नंबर प्रश्न को देखिए, बारहवीं नंबर है, उसने कहा था किस वर्ष की रचना है? उसने कहा था कि कौन सी वर्ष की रचना है। तो जब आपको हम सारांश पढ़ा रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो जानते होंगे, यानी कि 1915 में यानी कि 1915 ईस्वी में ये है उसने कहा था कि रचना किया गया था, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा।
तेरहवीं नंबर प्रश्न को देखिए, गुलेरी जी किस गांव के मूल निवासी थे? तो गुलेरी जी गुलेर के थे। कहाँ के थे? गुलेर के थे। B is the correct answer होगा। चलिए चौदह नंबर प्रश्न को देखिए, चौदहवीं नंबर है, कछुआ धर्म किसकी कृति है? तो कछुआ धर्म जो है ये किसकी कृति है? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा। किसके द्वारा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी के द्वारा। तो चौदह का राइट आंसर डी करेक्ट होगा। फिर देखिए पंद्रहवीं नंबर प्रश्न को, पंद्रहवीं नंबर है, पुरानी हिंदी रचना है। पुरानी हिंदी जो रचना है ये किसके द्वारा है? आपको चार ऑप्शन दिया गया है, रामचंद्र शुक्ल, बी है हजारी प्रसाद द्विवेदी और सी है नामवर सिंह और डी है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो पंद्रह का right answer option number D हो जाएगा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। पंद्रह के बाद सोलह नंबर देखिए, कौन सा निबंध गुलेरी रचित नहीं है? तो कौन सा निबंध इनमें से गुलेरी जी के द्वारा रचित नहीं किया गया है? तो मजदूर और प्रेम, मजदूरी और प्रेम जो है ये गुलेरी जी के द्वारा रचित नहीं किया गया है, पर तीन इसमें एक ऐसे ऑप्शन दिया गया है जो दीवाना पीर ये गुलेरी जी के द्वारा रचित किया गया है, सी बी है पुरानी हिंदी और डी है मारसी मोही कुंठाव, ये जो है ये गुलेरी जी के द्वारा रचित किया गया है। फिर देखिएगा नेक्स्ट यानी कि सत्रहवीं नंबर जो कि इम्पोर्टेंट है, ये वी वी आई प्रश्न है, आप सब कॉपी में नोट कर लीजिए। कुरमाई का क्या अर्थ होता है? तो कुरमाई का क्या अर्थ होता है आपको बताना है। तो चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए है मंगनी, बी है विवाह, सी है कड़वी बात और डी है दहेज। तो कुरमाई का क्या अर्थ होता है ये आपको बताना है। तो कुरमाई का जो अर्थ होता है वो मंगनी होता है। क्या होता है? मंगनी। तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा, मंगनी। फिर देखिए नेक्स्ट अठारह नंबर, उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण है? आपको बताना है। जो भी स्टूडेंट सारांश पढ़े है उसको जरूर इसका आंसर मालूम होगा कि उसने कहा था कहानी में किस शहर का चित्रण किया गया है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अमृतसर से शुरू हुई थी। आपको शुरू शुरू में सारांश में बताए थे अमृतसर। अगर आपको इसी तरह का वीडियो चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि सबसे पहले कि आपको वीडियो कैसा लगा। फिर देखिए अठारहवीं के बाद उन्नीस नंबर प्रश्न को उन्नीस नंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका अठारह का एक करेक्ट होगा अमृतसर। देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिए, लहना सिंह के गांव का क्या नाम है? तो लहना सिंह के गांव का नाम जो है वो क्या है? तो मौंझे है। क्या है? मौंझे। मौंझे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि B is the correct answer. फिर नम, अगले नंबर प्रश्न को देखिएगा, यानी कि उन्नीसवीं के बाद बीसवीं नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते आइए बीसवीं नंबर प्रश्न को देखते हैं। बीसवीं नंबर आप सभी के लिए यहाँ पे देखिए बीस नंबर जो कि यहाँ पे आप सब देख सकते हैं, यहाँ पे देखिएगा बीस नंबर प्रश्न को। तो बीस नंबर प्रश्न को आप सब देख रहे होंगे यहाँ पे आप सब। लहना सिंह किस पद पर था? तो लहना सिंह जो है किस पद पर था? तो जमादार के पद पर। किस कौन सा पद पर? तो जमादार के पद पर थे कौन? तो लहना सिंह थे।
तो आज के क्लास में हम हिंदी के कुछ बीस प्रश्न को कवर करेंगे। अभी तो इसमें और दस प्रश्न को ऐड करना बाकी है, इसलिए हम इस वीडियो में थोड़ा कम ही प्रश्न को कवर किए क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो जाए इसी के वजह से। तो आप सभी को अगर इसका आंसर मालूम हुआ तो आप सभी इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं यहाँ से। तो आप सब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो भी स्टूडेंट को अगर आंसर मालूम होगा तो। तो हम आंसर के साथ आपको वीडियो के साथ प्रोवाइड कराएंगे फिर अगले नंबर वीडियो में। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को करिएगा लाइक, चैनल पर नए व्यक्ति सपोर्ट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए बिना टाइम पास न करते हुए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thanks for watching video. Video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।